नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे एग वाली उत्तपम और Stuffed इडली। दो वीडियो मैं आज बनाई हूँ रेसिपी तो मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे इडली का जो बैटर मैंने सूजी का बनाया था और उसे हमने बना के रख लिया था। पहले भी मैंने सूजी वाली जो इडली की बैटर होती है उसकी रेसिपी अपने चैनल पे डाला हुआ है। तो अभी हमने बॉयल आलू में प्याज, हरी मिर्च, धनिया पत्ता, भुना जीरा पाउडर, नमक, कश्मीरी मिर्च डाल के चोखा बना के रख लिया था। और अभी हम बैटर को डालेंगे आधी आधी करके और फिर बीच में आलू की टिकिया रखेंगे और फिर ऊपर से बैटर डालेंगे। इस तरीके से करते हुए हमने इडली के सांचा में पानी को डाल के चढ़ा दिया था गैस पे उबाल आने के लिए और अभी हम इडली को रखेंगे। पंद्रह से बीस मिनट में हमारी इडली तैयार हो जाती है। तो हमारी इडली बन गई। अभी हम इडली का गैस को बंद कर देंगे और थोड़ी देर के लिए दो से चार मिनट के लिए हम इडली को छोड़ देंगे। हम आराम से इसे चम्मच से निकालेंगे। बहुत गर्म निकालने से ये टूट भी सकती है। तो इस तरीके से हमने इडली को निकाल ली और इसके साथ हमने दो चटनी बनाई थी। एक हमने बादाम और धनिया पत्ता की बनाई थी, एक चने दाल वाली चटनी। दोनों ही चटनी की रेसिपी भी हमने अपने चैनल पे डाला हुआ है और ये हमारी Stuffed इडली बहुत ही Tasty, यमी एकदम बन के तैयार थी और ये चटनी के साथ बहुत Tasty लगती है और बहुत मज़ेदार भी लगती है, एकदम मतलब खाने में बहुत Tasty लगती है। तो अभी हमने फ्राई पैन चढ़ा ली थी, उसमें हम बनाएँगे एग वाली उत्तपम। तो उत्तपम का बैटर हमारी जो बनी हुई थी इडली की, उसी से हम बना रहे हैं। तो उसमें हमने फ्राई पैन में डाला तेल, उसको फैलाते हुए एक अंडा फोड़ के डाल देंगे, थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च, प्याज और हल्की सी नमक, धनिया पत्ता और हरी मिर्च डालेंगे और इसे हम ढक के लो फ्लेम पे पकने देंगे। उत्तपम के साथ हमें अंडा को भी पकाना है, इसलिए लो फ्लेम पे इसे पका लेनी है। फिर आराम से इसे हम पलटेंगे, थोड़ी सी तेल चारों तरफ से डाल देंगे। आप चाहे तो इसे पलट भी सकते हैं, आप चाहे तो इसे नहीं भी पलट सकते हैं। तो इस तरीके से मेरी उत्तपम भी बनके रेडी थी अंडे वाली और ये बहुत यमी, बहुत Tasty थी। तो अभी हमने सिंपल इडली भी सर्व किया है। तो फ्रेंड्स, मैंने सिंपल इडली की भी वीडियो अपने चैनल पे डाला है, अगर अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye bye.